दोस्तों क्या कभी आपने उड़ने वाला साफ देखा है जो हवा में उड़ते उड़ते ही अपना शिकार कर सकता है और क्या कभी आपने एसा साफ देखा है जिसकी पूँच पर मकडी लगी होती है जिसका उप्योग यह साफ अपना शिकार पकड़ने के लिए करता है और कभ जानने के बाद आपके होश उड़ जाएंगे तो दोस्तों वीडियो को अंध तक जरूर देखना क्योंकि इस वीडियो में आप सभी को दुनिया के कुछ ऐसे सापों के बारे में बताने वाला हूं जो लाकों करोडों में से एक हैं और सबसे अनोखे भी नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है आपके अपने चैनल रहस एंड नेचर के इस वीडियो में अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सस्क्राइब करें और पास ही बने बेल के आईकन को भी प्रेस करतें ताकि आने वाली वीडियो की लेटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहे तो दोस्तो सबसे पहले बात करते हैं स्पाइडर टेट हॉर्नेट वाइपर की दोस्तो अब आप नेचर के एक और चमतकार को देखिए जहां यह साप अपनी पूच को जाल बना कर शिकार को अपने जाल में फसाता है क्योंकि इस साप की पूच की आकरती कुछ इस प्रकार की है कि वर किसी जीव या मकडी की तरह दिखाई देती है जब इस साप को शिकार करना होता है तो यह एक जगर बेटकर अपनी पूच को हिलाता है और अपनी पूरी बॉड़ी को स्थिर रखता है जैसे ही कोई जीव या पक्षी इसे भोजन समझ कर इसे खाने आता है यह सा साप की खासियत यह है कि यह साप जादा तर पहाड़ी इलाकों में पाए जाते हैं और यह किसी को दिखाई भी नहीं देते क्योंकि इसका कलर और टेक्चर है ही कुछ इस टाइप का जो कि इन्हें छिपे रहने में बहुत मदद करता है यह स्नेक इतने रियर होते हैं कि प्रजाती का है और उपर से इसके दो सिर भी हैं और यह दोनों ही बातें इस साप को बेहद ही दुरलब बनाती है जबके इसके शरीर का बाकी हिस्सा एक ही है और यह अपने दोनों सिरों से एक ही समय में अलग-अलग ओजन कर सकता है और अलग-अलग पानी भी पी सकता है यह साप इतना रियर है कि इसकी कीमत एक करोड रुपय से भी जादा है दोस्तों आपको साप पसंद है या ड्रेगन या आपको दोनों ही पसंद है क्योंकि अगर आपको दोनों पसंद है तो आपको यह स्नेक बेहद ही पसंद आने वाला है क्योंकि इस साप की बनावाट बिलकुल ड्रेगन के जैसी है अफ्रीका के जंगलों में पाए जाने वाला ये साप की स्कीन बिलकुल ड्रेगन के जैसी है आपको इस स्नेक के अलग-अलग कलर और वेरियंट मिल सकते हैं ये ज़्यादा तर छोटे जीव ये छिपकली को अपना शिकार बनाते हैं वहीं ये साप अगर किसी इनसान को काट ले तो उपचार न मिलने पर मोद भी हो सकती है दोस्तो अब बारी है मेला कोसी लिप नोज स्नेक की दोस्तो साप तो आपने बहुत सारे देखे होंगे लेकिन इस साप को आपने शायद ही कभी देखा होगा ये साप देखने में किसी पेड की सूखी पत्ती की जैसा दिखाई देता है इसका कलर और इसकी लंबी नाथ इसे छुपाई रखने में काफी मददगार साबित होती है यह साब पूरी दुनिया में केवल मेडागासकर आइलेंड पर ही पाय जाते हैं मेडागासकर हिंद महासागर में स्थित अफरीका का सबसे बड़ा द्वीब है यह साब जयादा तर गिरीट का शिकार करते हैं यह साब जहरीले नहीं होते दोस्तो अब बात करते हैं पेराडाइस फ्लाइंग स्नेक की इस साब का नाम सुनते ही आप समझ गए होंगे कि यह साब जरूर उढने वाला ही होगा जी हाँ, यह साब वही है जेसा कि आप सोच रहे हैं लेकिन थोड़ा फर्क है यह साप उड़ते नहीं है बलकि एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर छलांग लगाते समय उड़ते वे दिखाई पड़ते हैं यह साप जब एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर छलांग लगाता है तो हवा में अपने शरीर को फेला लेता है। जिससे यह काफी दूर तक एक पेड़ से दूसरे पेड़ तक उता हुआ जा सकता है। दोस्तों अब बात करते हैं हाउने डिजर्ड वाइपर की। कहते हैं ना कुदरत ने हर किसी को इतना काबिल बनाया है कि अपना जीवन जी सके। हर जानवर की अपनी खासियत और खूबी होती है। कुदरत ने किसी को ठंडी जगव पर रहने की खूबी दी है तो किसी को गर्म रेगिस्तान में जीने की काबिलियत। एसा ही एक साप है जो अपनी निराली विशेशता के लिए जाना जाता है। यह साप दुनिया का एक लोता एसा साप है जिसके सीर पर दो सिंग होते हैं। इसे ज़्यादा तर लिजर्ड वाइपर के नाम से जाना जाता है। यह एक बेहद ही जहरिला साप होता है। रेगिस्तान में रहने की वज़े से इसका रंग भूरा और रेतिला होता है। यह रंग इसे शिकारियों से बचाने में बहुत मदद करता है। और इसी रंग की वज़े से यह अपना शिकार भी आसानी से कर पाता है। दोस्तो अब बारी है अलबीनो एडर्ग स्नेक की, यह साप दुनिया के सबसे जहरिले सापों में से एक है, यह साप जाडियों और मेदानों के पास पाया जाता है, यह साप हमेशा शिकार की तलाश में ही रहता है, यह साप छोटे रेप्टाइल्स को अपना भूजन बनाता ह और यह अधिकतर अपने आपको पतियों में छिपा कर शिकार करता है, यह अपने शिकार में अपने दातों की मदद से जहर छोड़ देता है, जिससे शिकार की तुरंत मोथ हो जाती है, और यह उसे अपना भूजन बना लेता है, दोस्तो अब बात करते हैं ट्रेगन स्नेक क यह साप देखने में बिल्कुल एक ट्रेगन जिसा दिखाई देता है क्योंकि इसकी बॉड़ी पर उबरी हुई डिजाइन होती है जिसकी वज़े से इसका नाम ट्रेगन स्नेक पड़ा है यह प्रजाती ज्यादा कलर में नहीं पाई जाती इस साप के काटने पर किसी भी वेक्ती की मोद तो नहीं होती लेकिन उस जगह पर गहरा खाव जरूर बन जाता है जिसे ठीक होने में काफी समय लगता है इस साप की लंबाई 2 फीट तक हो सकती है वेसे आपको इन में से सबसे बेस उसने कौन सा लगा हमें कमेंट करकर जरूर बताईए साथ ही वीडियो को लाइक, शेर और चेनल को सस्क्राइब करना ना भूले वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद